नीला कंठ है जिसका नीलकंठ। उस दिन एक अतिथि को स्टेशन पहुंचाकर मैं लौट रही थी। ये पाठ <clears throat> महादेवी वर्मा के द्वारा रचित है रेखा चित्र में। अब वह कह रही हैं कि उस दिन एक अतिथि को स्टेशन पहुंचाकर मैं लौट रही थी कि चिड़ियों और खरगोश की दुकान का ध्यान आ गया और मैंने ड्राइवर को उसी ओर चलने का आदेश दिया। बड़े मियाँ चिड़िया वाले की दुकान के निकट पहुँचते ही उन्होंने सड़क पर आकर ड्राइवर को रुकने का संकेत दिया। अब जब वहाँ दुकान के पास पहुँचे तो ड्राइवर को रुकने का उसने चिड़िया बेचने वाला जो बड़े में उसने रुकने का आदेश दिया। मेरे कोई प्रश्न करने के पहले ही उन्होंने कहना आरंभ किया, सलाम गुरुजी, पिछली बार आने पर आपने मोर के बच्चों के लिए पूछा था। शंकरगढ़ से एक चिड़ी मार दो मोर के बच्चे पकड़ लाया है। अब वो बोल रहा है कि पिछली बार जब आए थे आपने मोर के बच्चों के लिए पूछा था, इस बार जो है शंकरगढ़ से एक चिड़ी मार जो चिड़ियाओं को मारता है वह दो मोर के बच्चे पकड़ लाया है। एक मोर है और एक मोरनी। आप पाल लें, मोर के पंजों से दवा बनती है। सो ऐसे ही लोग खरीदने आए थे। आखिर मेरे सीने में भी तो इंसान का दिल है। वह कह रहा है कि मेरे सीने में भी इंसान का दिल है, मैंने ऐसे लोगों को नहीं दिया जो क्या करते हैं, मोर के पंजों से दवा बनाने का काम करते हैं। मैंने जो मारते हैं उनको ऐसे लोगों को नहीं दिया। मारने के लिए ऐसी मासूम चिड़िया को कैसे दूँ, ऐसा वह सोच रहा, कह रहा है कि मैंने ऐसे सोचा कि मासूम चिड़िया को कैसे दूँगा मारने के लिए। टालने के लिए मैंने कह दिया और उसको जो ख़रीदने आया था मोर के बच्चों को उसको टाल दिया। गुरुजी ने मंगवाए हैं, वैसे यह कमबख्त रोज़गार ही ख़राब है, बस पकड़ो पक, पकड़ो मारो मारो। और वह बोलने लगा कि ये जो रोज़गार है, चिड़िया बेचने वाला बोलने लग गया कि जो यह रोज़गार है वह बहुत ख़राब है, पकड़ो पकड़ो और मारो मारो, ऐसा ही होता है यहाँ। बड़े मियाँ के भाषण की तूफान मेल के लिए कोई निश्चित स्टेशन नहीं है। जो चिड़ी मार भेजने वाला था उसके लिए कोई तूफान मेल के लिए कोई निश्चित स्टेशन नहीं है। वह बोलते जा रहा था ग्राहक को, इनको बोलते जा रहा था क्योंकि उसको तो ग्राहक बनाने थे। सुनने वाला थक कर जहाँ रोक दे वहीं स्टेशन मान लिया जाता है। इस तथ्य से परिचित होने के कारण ही मैंने बीच में उन्हें रोककर पूछा, मोर के बच्चे हैं?
कहा, बड़े मियाँ के हाथ के संकेत का अनुकरण, अनुसरण करते हुए मेरी दृष्टि एक तार के छोटे से पिंजरे तक पहुँची। जब मैंने बोला कि मोर मोर के बच्चे हैं तो मेरी दृष्टि किस पर पड़ी, लेखक कह रहे हैं, पिंजड़े पर पहुँची, जिसमें तीतरों के समान दो बच्चे बैठे थे। पिंजड़ा इतना संकीर्ण था, संकीर्ण का अर्थ होता है बहुत छोटा था वह वह पिंजरा, संकुचित, संकीर्ण का अर्थ है। वे पक्षी शावक जाली के गोल फ्रेम में किसी जड़े चित्र जैसे लग रहे थे। इतने छोटे लग रहे थे कि, कि उसमें उसमें इतना छोटा था वह तो वह कैसे लग रहे थे? गोल फ्रेम में किसी जड़े चित्र जैसे लग रहे थे वह। मेरे निरीक्षण के साथ बड़े मियाँ की भाषण मेल चली जा रही थी और वह बोलते जा रहे थे, ईमान कसम गुरुजी, चिड़ी मारने मुझसे इस मोर के जोड़े के नगद तीस रुपये लिए हैं। बारह कहा, भाई जरा सोच तो, अभी इनमें मोर की कोई खासियत भी है कि तू इतनी बड़ी कीमत ही मांगने चला? पर वह मुझी क्यों सुनने लगा? आपका ख्याल करके उछ उछता पछता कर देना ही पड़ा। और कह रहे हैं कि मैंने आपके ख्याल छोड़ करके फिर क्या करना पड़ा, उसको देना ही पड़ा, बड़े मियाँ कह रहे हैं। अब आप जो मुनासिब समझें, अस्तु ठीक तीस चिड़ी मार के नाम के और पांच बड़े मियाँ के ईमान के देकर जब मैंने वह छोटा पिंजरा कार में रखा, तब मानो वह जाली के चौखटे का चित्र जीवित हो गया। और कह रहे हैं कि जब मैंने उसको पैसे दिए तो वह जो जाली में रखा हुआ चित्र जैसा वह पक्षी दिखाई दे रहा था, वह वह क्या हो गया, जीवित हो गई ऐसा लगा जब गाड़ी में लेखक ने रखा। दोनों पक्षी शावकों के छटपटाने से लगता था मानो पिंजरा ही सजीव और उड़ने योग्य हो गया है। जब उसको मैंने गाड़ी में रखा तो वह पिंजरा ऐसा लगने लग गया ये सजीव हो गए हैं, ये जीव जो क्या होते हैं बिल्कुल मुरझाए हुए थे, चित्र के जैसे लग रहे थे, चित्र जैसे लग रहे थे। घर पहुंचने पर सब कहने लगे तीतर हैं, मोर कहकर ठग लिया है। अब जब वह घर में ले गए थे, ले गए और लोग क्या कहने लगे, तीतर है या मोर, मोर कहकर आपको ठग लिया है, ऐसा बोलने लगे घर में सभी लोग। कदाचित अनेक बार ठगे जाने के कारण ही, ठगे जाने के बाद मेरे चिढ़ जाने की दुर्बलता बन गई। और जब मेरे को लोग बोलते थे कि आपको ठग दिया है, तीतर के बच्चे दे दिए हैं, तो मेरी क्या चिढ़ने की आदत है, दुर्बलता बन गई थी और मैं चिढ़ने लगा। अप्रसन्न होकर मैंने कहा, मोर के क्या सुरखाब के पर लगे हैं? और बोले कि उनने बोला कि मोर के क्या सुरखाब के पर लगे हैं क्या? सुरखाब का मतलब एक प्रकार का सुंदर पक्षी। हाँ तो पक्षी ही चिढ़ा दिया जाने के कारण ही संभवतः उन दोनों पक्षियों के प्रति मेरे व्यवहार और यत्न में कुछ विशेषता आ गई। और जब ऐसे चिढ़ा दिया तो फिर उन पक्षियों के प्रति मेरे व्यवहार में क्या आने लगा? जब लोगों ने बोला कि मोर नहीं है, क्या है? तीतर हैं तो मेरे जो व्यवहार था वह क्या, व्यवहार में परिवर्तन आ गया। अब पहले अपने पढ़ने लिखने के कमरे में उनका पिंजरा रखकर उसका दरवाज़ा खोल, खोला, फिर दो कटोरी में सत्तू की छोटी छोटी गोलियाँ और पानी रखा उनके लिए, पक्षियों के लिए। वे दोनों चूहेदानी जैसे पिंजरे से निकलकर कमरे में मानो खो गए। अब जब वह पिंजरे से निकल करके जब मैंने कमरे में रखा तो ऐसे वह, ऐसा लगता था वह क्या है, खो गए हैं। कभी मेज के नीचे घुस गए, कभी अलमारी के पीछे। अंत में इस लुका छुपी से थक कर उन्होंने मेरी रद्दी कागज़ों की टोकरी को अपने नए बसेरे का गौरव प्रदान किया। और वो जहाँ मेरी रद्दी कागज़ रखे हुए थे, उन्होंने वहाँ क्या अपना रहने का बसेरा उन्होंने बना लिया। दो चार दिन वे इसी प्रकार दिन में इधर उधर गुप्तवास करते और रात में वे रद्दी की टोकरी में प्रकट होते रहे। और जो दिन भर इधर उधर घूमते थे, रात को फिर क्या करते थे, टोकरी जो रद्दी की रखी हुई थी उसमें चले जाते थे। फिर अस्वस्थ हो जाने पर कभी मेरी मेज पर, कभी कुर्सी पर और कभी मेरे सिर पर अचानक आविर्भूत होने लगे। खिड़कियों में तो जाली लगी थी, पर दरवाज़ा मुझे निरंतर बंद रखना पड़ता था। खुला रखने पर चित्रा मेरी बिल्ली इन नवागंतुकों का पता लगा सकती थी। और वो बोले कि यह बंद रखता था मैं, और मैंने बिल्ली भी पाली हुई थी, अगर इन नवागंतुकों का पता लगता तो बिल्ली क्या कर जाती, फिर अलग परिणाम हो जाता और उसके शोध का क्या परिणाम होता, यह अनुमान करना कठिन नहीं है। वैसे वह चूहों पर भी आक्रमण नहीं करती करती है बिल्ली, परंतु यहाँ तो दो सर्वथा अपरिचित पक्षियों की अनधिकार चेष्टा का प्रश्न था। उसके लिए दरवाज़ा बंद रखें और ये दोनों उसकी दृष्टि में ऐरे गहरे मेरी मेज को अपना सिंहासन बना लें। यह स्थिति चित्रा जैसी अभिमानिनी मार्जारी के लिए असह्य ही कही जाएगी। और जब वह देखती तो मेरे कमरे में अस्त व्यस्त रहते हैं पक्षी चूजे, तो उस उस मार्जारी बिल्ली को असहनीय हो जाती, वह बिल्ली ऐसा देख नहीं पाती। जब मेरे कमरे का कायाकल्प चिड़िया खाने के रूप में होने लगा, तब मैंने बड़ी कठिनाई से दोनों चिड़ियों को पकड़कर जाली के बड़े घर में पहुँचाया। अब जब कह रहे हैं कि वहाँ बहुत उन्होंने क्या कर दिया, कायाकल्प कर दी, इधर उधर सब तहस नहस कर दिया सामान, तो उन्होंने बहुत वहाँ चिड़ी, चिड़ियाघर सा बना लिया उन्होंने। जब मेरे कमरे का कायाकल्प चिड़ियाखाने के रूप में कर दिया, तब मैंने बड़ी कठिनाई से दोनों चिड़ियों को पकड़कर जाली के बड़े घर में पहुंचाया, जो मेरे जीव जंतुओं का सामान्य निवास है। अब फिर उन्हें क्या कर दिया, अपने कमरे से लेकर के अपने कमरे से उनको पकड़ करके जहाँ उनने क्या बनाया था, एक छोटा सा जीव जंतु का सामान्य निवास बनाया हुआ था, पिंजरा टाइप का जो बनाया हुआ था। दोनों नवागंतुकों ने पहले से रहने वालों में वैसा ही कौतूहल जगाया जैसा नववधु के आगमन पर परिवार में स्वाभाविक है। अब जब मैंने कह रहे हैं लेखक कि जब मैंने इन दोनों नवागंतुकों को, नए पक्षियों को क्या किया, उस चिड़ियाघर में डाला, उस जंतुशाला में डाला, तो वहाँ क्या हो गया, कौतूहल होने लग गया, सब उनकी ओर देखने लगे, जैसे नववधु के आगमन पर परिवार में स्वाभाविक है। जब कभी शादी होकर के नववधु आते हैं तो सभी लोग क्या करते हैं, उनका स्वागत करते हैं। और वहाँ जो पक्षी रखे हुए थे ऐसे और जीव जंतु जो रखे हुए थे वो भी क्या कर रहे थे, इन नवागंतुकों का ऐसा ही क्या कर रहे थे, स्वागत कर रहे थे। लक्का कबूतर ना नाचना छोड़कर दौड़ पड़े और उनके चारों ओर घूम घूम कर गुटुगु गुटुगु की रागनी अल्पाने लगे। बड़े खरगोश सभ्य सभासदों में समान क्रम में बैठकर गंभीर भाव से उसका निरीक्षण करने लगे। और जो है वहाँ जो कबूतर बैठे हुए थे वो क्या करने लगे, गुटरुगु कर करके सब घूमने लगे चारों ओर। बड़े खरगोश सभ्य सभासदों के समान क्रम में बैठकर गंभीर भाव से उनका निरीक्षण करने लगे। और जो खरगोश थे वह गंभीर होकर के उनका क्या करने लगे, निरीक्षण करने लगे। जो नवागंतुक पक्षी थे दो, ऊन की कै जैसे छोटे खरगोश उनके चारों ओर उछल कूद मचाने लगे। और खरगोश क्या कर रहे हैं, उछल कूद मना करने लगे हैं उन पक्षियों के, वो जो दो पक्षी आए हुए थे उन उनको देख करके। तोते मानो भली भांति देखने के लिए एक आंख बंद करके उनका निरीक्षण करने लगे। और तोते कैसा निरीक्षण कर रहे हैं, एक आंख बंद करके उनको देख रहे हैं उन दोनों को। उस दिन मेरे चिड़ियाघर में मानो भूचाल आ गया हो, ऐसा लगा कि जिस दिन मैंने उन पक्षियों को रखा ऐसा लग रहा था मान लो क्या आ गया हो, सारे भूचाल आ गया हो, ऐसा हो गया। सब क्या करने लगे, तरह तरह से तरह तरह की हरकतें करने लगे, तरह तरह के अपने उछल कूद करने लगे हैं। धीरे धीरे दोनों मोर के बच्चे बढ़ने लगे। उनका कायाकल्प वैसा ही क्रम से और रंगमय था जैसे इल्ली से तितली का बनना। अब ऐसा कायाकल्प था कह रहे हैं जैसे इल्ली से क्या बनना, इल्ली से तिल्ली का बनना। इस प्रकार से क्या है, ऐसा हुआ कह रहे हैं। मोर के सिर की कलगी और सघन ऊँची तथा चमकीली हो गई, चोंच अधिक बंकिम और पैनी हो गई, गोल आँखों में इंद्रवी की नीलाभ धूती छलकने लगी, लंबी नील हरित ग्रीवा की हर भंगिमा में छुपछाही तरंगें उठने गिरने लगी। दक्षिण वाम दोनों पंखों में सलेटी और सफ़ेद आलेखन स्पष्ट होने लगे। पूंछ लंबी हुई और उसके पंखों पर चंद्रिकाओं के इंद्रधनुषी रंग उदीप्त हो उठे। रंग सहित पैरों को गर्बीली गति ने एक नई गरिमा से रंजित कर दिया। इस प्रकार से कह रहे हैं जो है मोर का रंग क्या हो गया, बदलने लगा। उस, उसका गर्दन ऊँची कर देखना विशेष भंगिमा के साथ उसे नीची कर दाना चुगना, पानी पीना, टेढ़ी कर शब्द सुनना आदि क्रियाओं में जो सुकुमारता और सौंदर्य था उसका अनुभव अनुभव देखकर ही किया जा सकता है। और कह रहे हैं कि उसका जो, उसके जो दाना चूंगना, पानी पीना, टेढ़ी कर शब्द सुनना, टेढ़ी गर्दन करके क्या करना, शब्द को सुनना, अगर कुछ बोलते हैं तो वह सुनना, सुकुमारता और सौंदर्य उतना सुंदर था, उसका अनुभव देखकर ही किया जा सकता है। और जब उस पक्षी को देखते तभी क्या किया जा सकता है, तभी उसका अनुभव किया जा सकता है कि कैसा कैसे पक्षी थे वह। गति का चित्र नहीं आंका जा सकता। इस प्रकार की वह क्या करते किया करते थे। मोरनी का विकास मोर के समान चमत्कारिक तो नहीं हुआ, परंतु अपनी लंबी लंबी छूप छाई गर्दन हवा में चंचल कल, कलगी पंखों की श्याम श्वेत पत्र लेखा मंथर गति आदि से वह भी मोर की उपयुक्त सहचारिणी होने का प्रमाण देने लगी। और मोर भी क्या, मोरनी भी क्या होने लगी, उसी के समान उसी के साथ रहने लगी। उसका भी धीरे धीरे क्या होने लग गया, शरीर विकास होने लग गया शरीर का, ठीक है। और उपयुक्त सहचारणी होने का प्रमाण देने लगी और वो उसके साथ रहने लगी। सहचारणी का मतलब साथ रहना। नीलाभ ग्रीवा के कारण मोर का नाम रखा गया नीलकंठ। मोर का, का नाम नीलकंठ इसलिए पाठ का नाम इसलिए रखा गया क्योंकि उसकी ग्रीवा कैसी थी, गर्दन। ग्रीवा का अर्थ होता है गर्दन कैसी थी, नील नील रंग की थी। तो उस उनका नाम क्या रखा गया, उसका नाम मोर का नाम नीलकंठ रखा गया। ग्रीवा नील होने के कारण क्या रखा गया, नीलकंठ का नाम, मोर का नाम नीलकंठ रखा गया।
और उसकी छाया के समान रहने के कारण मोरनी का का नामकरण हुआ राधा। अब जो मोरनी थी उसका नाम क्या रखा उस लेखक ने? राधा। मुझे स्वयं ज्ञात नहीं कि कब नीलकंठ ने अपने आप को चिड़ियाघर के जी निवासी जीव जंतुओं का सेनापति और संरक्षक नियुक्त कर लिया। सवेरे ही वह सब खरगोश, कबूतर आदि की सेना एकत्र कर उस ओर ले जाता जहाँ दाना दिया जाता और घूम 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 कर मानो सबकी रखवाली करता रहता। किसी ने कुछ गड़बड़ की और वह अपने तीखे चंजों प्रहार से उसे दंड देने दौड़ा। अब जब कोई वहाँ कोई गलती करता, कोई तो वह क्या करती थी, क्या करता था मोर, वो अपने चंजों से, चोंच से क्या है, प्रहार कर लेता था। अगर कोई क्या करता था, वहाँ कोई वहाँ कुछ दखल कर देता, कोई कुछ करता तो उसको क्या करता था, वह अपने तीखे पंजों से क्या करता, प्रहार कर देता था। तो वह मानो ऐसा लगता था कि इस लेखक को जैसे क्या हो गया हो, वह सेनापति हो गया हो, सबका सबकी रेख देख कर रहा हो, है, पहरेदारी करता हो। इस प्रकार से वह कवि को लग रहा है कि जो मोर है वह कैसे, कैसा हो गया है, सेनापति के समान अपने जो जंतुशाला में, चिड़ियाघर में और जीव हैं उनकी क्या करता हो, पहरेदारी करता हो, उनकी रेख देख करता हो, उनकी रक्षा करता हो। खरगोश के छोटे बच्चों को वह चोंच से उनके कान पकड़कर ऊपर उठा लेता था और जब तक वे आर्तक्रंदन न करने लगते उन्हें उधर अधर में लटकाए रखता। अब जब वह जब आर्तक्रंदन का अर्थ होता है पीड़ा से कहराना, आर्त कंदन का अर्थ होता है पीड़ा से कराहना, पीड़ा से कराहना, बहुत दर्द होना। जैसे हम घर में कुत्ता पालते हैं तो उसके अगर कान पकड़ते हैं चाँच आवाज़ करता है ना, कहाँ कहाँ की आवाज़, वैसे ही वह मोर भी करता था, खरगोश के बच्चों को कान पकड़ ले जाता था। जब तक वह क्या नहीं करते थे, आ, आ मतलब आवाज़ किया करते थे, तब तक वह क्या करता था, लटकाए रखता था। कभी कभी उसकी पैनी चोंच से खरगोश के बच्चों पर कर्णभेद संस्कार हो जाता था। और जब वह कांच वह उनके कान पकड़ा पकड़ता था तो कभी कभी क्या हो जाता था, उनके कानों में क्या होता, छिद्र हो जाता था, उसके चोंच से छेद हो जाता था। ऐसा लगता था कर्णभेद कर दिया हो, जैसे कर्णभेद क्या करते हैं ना, कानों में छेद कर देते हैं, तो वैसे ही ऐसा खरगोश के बच्चों के वह मोर क्या करता था, उनके कानों को पकड़ दिया करता था, जिससे क्या हो जाता था, कर्ण भेद मतलब छिद्र हो जाते थे। पर वे फिर कभी उसे क्रोधित होने का अवसर न देते थे। दंड विधान के समान ही उन जीव जंतुओं के प्रति उसका प्रेम भी असाधारण था और जैसे वह दंड दिया करता था, उनका प्रेम, उसका प्रेम भी क्या था, बहुत ज़्यादा था, प्रेम भी बहुत किया करता था वह। प्राय वह मिट्टी में पंख फैलाकर बैठ जाता और वे सब उसकी लंबी पूंछ और सघन पंखों में छुआ छु छुएल सा खेलने लगते थे और ऐसा लगता था वह क्या करने लगे, छुआ छेल एक खेल होता है उसके उसकी तरह क्या है, खेलने लगते थे। ऐसी ही किसी स्थिति में एक सांप जाली के भीतर पहुँच गया। सब जीव जंतु भागकर इधर उधर छिप गए, केवल एक शिशु खरगोश सांप की पकड़ में आ गया। अब जब वहाँ पे सब ऐसे खेल रहे थे तो वहाँ के आगे अचानक एक खरगोश वहाँ उस पिंजरे में, उस जीव जन, जंतुशाला में कौन आ गया, सांप आ गया। जैसे यहाँ सांप दिखाया गया है चित्र में, देख रहे हैं। और वह खरगोश के बच्चे को, छोटे बच्चे को क्या गया, निग, निग, निगलने के प्रयास में सांप ने उसका आधा पिछला शरीर तो मुँह में दबा दिया रखा और उसने क्या कर दिया, मुँह में दबा रखा था। शेष आधा जो बाहर था उससे चींची का स्वर ही इतना तीव्र नहीं नहीं निकल सकता था और आधा शरीर जो था मुँह बाहर था वह उससे चींची आवाज़ नहीं निकल पा रही थी। किसी को स्पष्ट सुनाई दे दे सके। नीलकंठ दूर ऊपर झूले में सो रहा था। उसी के चौंकने कानों कानों ने उस मंद स्वर की व्यथा पहुंचानी और वह पहचानी। और उसने जो है जब चूंची थोड़ी सी आवाज़ की उसकी मंद आवाज़ आ रही थी, क्योंकि उसका आधा शरीर किसका, सांप के मुँह में था, आधा शरीर बाहर था और उस उस शरीर से भी मुँह से भी आवाज़ कम आ रही थी। और जो नीलकंठ है मोर जो कहाँ सोया हुआ था, ऊपर झूले में सोया, उसको अब उसके उतनी भी आवाज़ उसको सुनाई दी। और वह पूंछ पंख समेट कर सर से एक झपटे में नीचे आ गया, नीचे आ गया वह मोर नीलकंठ। संभवतः अपनी सहज चेतना से ही उसने समझ लिया होगा कि सांप के फन पर चोंच मारने से खरगोश भी घायल हो सकता है। और उसने सोचा कि भाई अगर सांप के फन पे अगर मैं क्या मारूं, चोंच मारूं तो खरगोश भी क्या हो सकता है, घायल हो सकता है। उसने सांप को फन के पास पंजों से दबाया और फिर चोंच से इतने प्रहार किए किए कि वह अधमरा हो गया। और फिर उसने पंजों से दबाया और सांप के ऊपर इतना प्रहार किया कि वह अधमरा हो गया। पकड़ ढीली पड़ते ही खरगोश का बच्चा मुँह से निकल तो आया, परंतु निश्चेष्ट सा वही पड़ा रहा। और वह जो खरगोश का बच्चा था वह निकल तो गया बाहर, लेकिन निश्चेष्ट वह मतलब कोई निश्चेष्ट का अर्थ होता है कि बेहोश हो गया वह। क्या हो गया? बेहोश हो पड़ा था वह। राधा ने सहायता देने की आवश्यकता नहीं समझी, परंतु अपने मंद कैका से किसी असामान्य घटना की सूचना सब और प्रसारित कर दी और उसने उसने सहायता देने की आवश्यकता नहीं समझी उसको, लेकिन क्योंकि उसने सोचा कि भाई अगर इसको क्या पता विष लगा हो तो वह सहायता नहीं देने, देना चाह रही थी। लेकिन उसने अपने सब जगह क्या ऐसे घटना, इस घटना के बारे में सबको क्या कर दिया, उस जंतुशाला में सबको सूचना प्रसारित कर दी। माली पहुँचा, फिर हम सब पहुँचे। नीलकंठ जब सांप के दो खंड कर चुका तब उस शिशु खरगोश के पास गया और रात भर उसे पंखों के नीचे रखे उष्णता देता रहा। और नीलकंठ जो मोर था वह जब अचेतन अवस्था में पड़ा हुआ था, ठीक है, तो वह बेहोश पड़ा हुआ था, तब उसने रात भर उसको उस खरगोश के बच्चे को अपने पंखों के नीचे रखा, उष्णता देता रहा, उसको गर्म हवा देता रहा। कार्तिकेय ने अपने युद्ध वाहन के लिए मयूर मयूर को क्यों चुना होगा, यह उस पक्षी का रूप और स्वभाव देखकर समझ में आ जाता है। और जो कार्तिकेय भगवान है उनने जरूर, लेखक कह रहा है कि जरूर इसीलिए इस पक्षी को अपना वाहन मनाया होगा। जितने भी हमारे देवी देवता हैं उन्होंने कोई न कोई उस पक्षी में, उस पशु में कोई न कोई क्या होती है, विशेषता होती है, जिस कारण वो अपना क्या बनाते हैं, वह वाहन बनाते हैं। अब मोर भी कार्तिकेय जी का क्या है, वाहन है। अब जैसे देवी दुर्गा माता का वाहन शेर है, शेर भी क्या होता है, जंगल का राजा माना जाता है, ठीक। वैसे गणेश जी हैं, गणेश जी का वाहन मूसक है, चूहा, वह चूहा क्या होता है, बहुत चालाक होता है, बहुत तेज होता है। ऐसे तो अनेक दे और दे देवी देवता हैं जो क्या होते हैं, जिनके वाहन हैं। तो यहाँ पे लेखक कह रहे हैं कि कार्तिकेय ने जरूर कुछ इनमें, मोर में ऐसी विशेषता है जिसके कारण अपना वाहन इसको मोर को क्या किया, बनाया अपना वाहन। <clears throat> मयूर कलाप्रिय वीर पक्षी है, हिंसक मात्र नहीं, इसी से उसे बाज, चील आदि की श्रेणी में नहीं रखा जा सकता है, जिसका जीवन ही कुकर्म है। नीलकंठ में उसकी जातिगत विशेषता तो भी थी ही, उसका मानवीकरण भी हो गया था। मेघों की सांवली छाया में अपने इंद्रधनुष के गुच्छे जैसे पंखों को मंडलाकर मंडलाकार बनाकर जब वह नाचता था, तब उस नृत्य में एक सहजात लय ताल रख रखता था।
और क्या लगता था? सहजात लय ताल रहता था, ऐसा लगता था। जब वह अपने अपने पंखों को फैलाता था और वह क्या करता था? नृत्य करता था। ऐसा लगता था किसी वह लय ताल के साथ क्या कर रहा है? नृत्य <clears throat> नृत्य कर रहा है, ऐसा प्रतीत होता था। आगे पीछे दाहिने बाएँ क्रम से घूमकर वह किसी अलक्ष्य सम पर ठहर ठहर जाता था। राधा नीलकंठ के समान नहीं नाच सकती थी, परंतु उसकी गति में भी एक छंद रहता था। वह नित्य मग्न नीलकंठ की दाहिनी ओर के पंख को छुई छूती हुई बाईं ओर निकल जाती है, निकल आ, आती है और वह एक पंख दाहिनी ओर से छू करके कहाँ आ जाती है? बाईं ओर आती है। जो पत्नी होती है हमेशा क्या रहती है? बांगिनी कहा जाता है उसको। तो जो राधा थी, जो मोरनी थी, वह अपने नीलकंठ के क्या मानती थी? सहचारिणी समझती थी, पत्नी समझती थी, मानती थी उसको, प्रेमी। तो हमेशा वह नीलकंठ के कहाँ रहती थी? बाईं ओर रहती थी। जैसे पुरुषों के साथ जो महिलाएँ होती हैं, बांग, बाम अंगिनी कहा जाता है, बाएँ अंग में वह हमेशा रहती है। तो वैसे ही मोरनी भी क्या रहती थी? बाएँ अंग में निकल आती थी और बाएँ पंखों को स्पर्श कर दाहिनी ओर। इस प्रकार उसकी परिक्रमा में भी एक पूरक ताल परिचय मिलता था। नीलकंठ के ने कैसे समझ लिया कि उसका नृत्य मुझे बहुत भाता है, यह तो नहीं बताया जा सकता। परंतु अचानक एक दिन वह मेरे जाली घर के पास पहुँचते ही अपने झूले के उत, झूले से उतरकर नीचे आ गया और पंखों का सतरंगी मंडराकार छाता बनाकर नृत्य की भंगिमा खड़ा हो गया। अब जब मैंने देखा, कह रहे हैं लेखक, तो वह क्या हो गया, झूले से नीचे उतर कर वह मंडला का छाता तान कर छाता जैसा अपने पंखे को बना करके, पंखों को बना करके, पर को बना करके नृत्य की भंगिमा खड़ा हो गया। तब से यह नृत्य भंगिमा नृत्य का क्रम बन गई। प्राय मेरे साथ कोई न कोई देसी विदेशी अतिथि भी पहुँच जाता था और नीलकंठ की मुद्रा को अपने प्रति सम्मान पूर्वक समझकर विषयाभूत हो उठता था। अब जब मेरे साथ कोई मेहमान मेरे घर में आता था तो नीलकंठ ऐसे पंख फैला देता था तो लोग उसके इसको ऐसी मुद्रा को देख करके लोग समझ जाते थे कि यह क्या कर रहा हमारा स्वागत कर रहा है। इस प्रकार से लोग उसके इस प्रकार से वह क्या करता, ध्यान आकर्षित किया करता था। कई विदेशी महिलाओं ने उसे perfect gentleman gentleman perfect gentleman की उपाधि दे डाली। इसने किसी जो महिलाएँ आया करती थी उसके पास, मेहमान अतिथि।
जिस नुकीली पैनी चोंच से वह भयंकर विषधर को खंड खंड कर सकता था, उसी से मेरी हथेली पर रखे हुए भुने चने ऐसी कोमलता से हौले हौले उठाकर खाता था कि हँसी भी आती थी और विस्मय भी होता था। फलों के के वृक्षों से अधिक उसे पुष्पित और पल्लवित वृक्ष भाते थे। और जे उसकी इतनी पैनी नुकीली चोंच थी, कह रहा है लेखक तो और वह क्या करते थे, उससे भयंकर विषधर, विष को धरने वाले सांप इत्यादि जो विषैले जीव हैं उनको मार देता था। लेकिन उसी हथेली, मेरे हाथ में जब कुछ दाना रखा रहता था, उस हाथ, उस चोंच से वह इतने आराम से खा जाता था कि मेरे को, उस कोमल हाथों में कुछ हौले हौले से वह क्या कर लेता था दाने को चूंग लेता था। और मुझसे मुझे क्या आ जाती थी, कह रहे हैं लेखक, हँसी आ जाती थी। और फलों के वृक्षों से अधिक उसे पुष्पित पल्लवित वृक्ष भाते थे। फलों के वृक्षों से अधिक उसको नीलकंठ को पुष्पित और पल्लवित वृक्ष भाते थे। वसंत में जब आम के वृक्ष सुनहरी मंजरियों से लज जाते थे, अशोक नए लाल पल्लवों से ढक जाता था, तब जाली घर में वह इतना स्थिर हो उठता कि उसे बाहर छोड़ देना पड़ता था। और जब वह वसंत ऋतु में <clears throat> आम में मंजरियाँ आ जाती थी, अशोक के नए पल्लव आ, आ जाना शुरू हो जाते थे, तो वह अस्थिर हो जाता था जाली घर में। नीलकंठ और राधा की सबसे प्रिय ऋतु तो वर्षा ही थी। उनको कौन सी ऋतु अच्छी लगती थी? वर्षा ऋतु बहुत अच्छी लगती थी। मेघों के उमड़ आने से पहले ही वे हवा में उसकी सहज आहट पा लेते थे और तब उनकी मंद कैका की गूंज अनुगूंज तीव्र से तीव्रतर होती हुई मानो बूंद के उतरने के लिए सोपान पंक्ति बनने लगती थी। मेघ के गर्जन के ताल पर ही उनके उसके तन्मय नृत्य और आरंभ होता और फिर मेघ जितना अधिक गरजता, बिजली उतनी अधिक चमकती। चमकती बूंदों की रिमझिमाहट जितनी तीव्र होती जाती, नीलकंठ के नृत्य का वेग उतना ही अधिक बढ़ता जाता। जितना जो है मेघ ज़्यादा बरसते और उसके नृत्य करने की, नाच करने की क्या होती थी, गति भी और बढ़ती जाती थी मेघ के साथ। उसकी केका का स्वर उतना ही मुंद के साथ मंदतर होता जाता। वर्षा के थम जाने पर वह दाहिने पंजे पर दाहिना पंख और बाएँ पर बायां पंख फैलाकर सुखाता। कभी कभी वे दोनों एक दूसरे के पंखों से टपकने वाली बूंदों को चोंच से पीकर पंखों का गीलापन दूर करते रहते। और वह जो गीलापन था उनके पंखों में, वह क्या कर लेते, पी करके वो चोंच से पंखों को सुखाया, ऐसे फैला भी फैला भी, फैला कर सुखाते भी थे और जो पानी कभी कभी बच जाता उसको क्या करते थे, वह बूंद को पिया करते थे अपने चोंच से। इस आनंदो आनंदोत्सव की रागिनी में बेमेल स्वर कैसे बज उठा, यह भी एक करुण कथा है। एक दिन मुझे किसी कार्य से नखास कोने से निकलना पड़ा और बड़े मियाँ ने पहले के समान कार को रोक दिया। फिर दोबारा लेखक वहीं जा रहे हैं, नखा को कोने से निकलना पड़ा और बड़े मियाँ ने पहले के समान कार को रोक दिया। इस बार किसी पिंजरे की ओर नहीं देखूँगी, यह संकल्प कर करके मैंने बड़े मियाँ की विरल दाढ़ी और सफ़ेद डोरे के कान में बधी ऐनक को भी अपने ध्यान का केंद्र बनाया। पर बड़े मियाँ के पैरों के पास जो मोरनी पड़ी थी उसे अनदेखा करना कठिन था। और वह कह रहे कि मैं अनदेखा करना चाहता था, लेकिन जो उनके पैरों के पास क्या पड़ी हुई थी, मियाँ के पास जो चिड़ी मार, जो पक्षियों को बेचने वाला था बड़े मियाँ, उसके पास जो मोरनी पड़ी हुई थी, मैं कैसे अनदेखा कर, कर सकता था। मोरनी राधा के समान ही थी। उसके मूंछ के बंधे दोनों पंजों की उंगलियाँ टूटकर इस प्रकार एकत्र हो गई थी कि वह खड़ी ही नहीं हो सकती थी। और जो मोरनी थी उसके क्या हो गए, उंगलियाँ टूटकर इस प्रकार एकत्रित हो गई थी, वह खड़ी भी नहीं हो सकती थी, जो मियाँ के पैरों के पास पड़ी हुई थी वह मोरनी, जब लेखक वहाँ से जा रहे थे। बड़े मियाँ के भाषण मेल फिर दौड़ने लगी। फिर कह रहे वैसे ही जैसे पहले कर रहे थे वैसे ही वह क्या करने लगे, बोलने लगे, देखिए गुरुजी, कमबख्त चिड़ी मार ने बेचारे का क्या हाल किया है, ऐसे कभी चिड़िया पकड़ी जाती है? आप न आई होती तो मैं उसी के सिर पर इसे पटक देता, पर आपसे भी यह अधमरी मोरनी ले जाने को कैसे कहूँ, ऐसा बड़े मियाँ ने कहा। सारांश यह है कि सात रुपये देकर मैं उसे अगली सीट पर रखवा कर घर ले आई और एक बार फिर मैं मेरे पढ़ने लिखने का कमरा अस्पताल बना। पंजों की अब क्योंकि जब दूसरा पक्षी लाई वह मोरनी दोबारा लाई तो वह वो जो घायल हुआ था, उसके पैर जो घायल हुए थे, पंजों से भी घायल था, तो वह अब अस्पताल सा उस लेखक को लग रहा है। तो पंजों की मरहम पट्टी और देखभाल करने पर वह महीने भर में अच्छी हो गई। और उनने फिर क्या किया, जो पंजों में उसके चोट लगी हुई थी, जो चल नहीं पा रही थी, उसको क्या मरहम पट्टी करी और उसकी देखभाल करी, महीने भर में क्या होगी, सही होगी वह मोरनी। उंगलियाँ वैसे ही टेढ़ी मेढ़ी रही, परंतु वह ठूंठ जैसे पंजों पर डगमगाती हुई चलने लगी। तब उसे जाली घर में पहुँचाया गया और नाम रखा गया कुब्जा नाम के अनुरूप। और उसका नाम क्या रखा गया, कुब्जा। कुब्जा का अर्थ है जो क्या है, जो क्या क्या थी? पैरों से जो लड़खड़ाती थी, जिसके क्या हैं, अभी पैर जो क्या थी, पैरों से चल नहीं पाते थे एकदम, पैर उसके घायल थे। वह स्वभाव से कुब्जा ही प्रमाणित हुई और उसने उसका नाम क्या रख दिया? कुब्जा रख दिया उस मोरनी का नाम। ठीक है? अब तक नीलकंठ और राधा साथ साथ रहते थे, अब कुब्जा उन्हें साथ देख, देखते ही मारने दौड़ती। जब पहले राधा और नीलकंठ एक साथ रहते थे तो और फिर कुब्जा आ गई उस पिंजरे में, उस जंतुशाला में तो वह फिर वह देख, उन दोनों को एक साथ देखती क्या करने लगती, चोंच मार मारने लगती। चोंच के मार मार कर उसने राधा की कल ही नो, नोच डाली, पंख नोच डाले। कठिनाई यह थी कि नीलकंठ उससे दूर भागता था और नीलकंठ उससे कुब्जा से दूर भागता था और वह उसके साथ रहना चाहती थी। न किसी जीव जंतु से उसकी मित्रता थी, न वह किसी को नीलकंठ के समीप आने देना चाहती थी। कुब्जा नीलकंठ के सा, उसके सामने किसी को नहीं आने देती थी। उसी बीच राधा ने दो अंडे दिए, जिनको वह पंखों में छिपाए बैठी रहती थी। पता चल, चलते ही कुब्जा ने चोंच मारकर राधा को ढकेल दिया और फिर अंडे फोड़कर ठूठ जैसे पैरों से वह से सब ओर छितरा दिए और उस अंडों को क्या कर दिया उनने तोड़ दिया। ठीक है, क्या कर दिया? उन अंडों को उसने तोड़ दिया कुब्जा ने। इस कलह कोलाहल से और उससे भी अधिक राधा की दूरी से बे, बेचारे नीलकंठ की प्रसन्नता का अंत हो गया। अब जब से वो आई है और राधा जो राधा और उन दोनों की प्रसन्नता का क्या हो गया, अंत हो गया। जो खुशी से रह रहे थे वहाँ राधा और नीलकंठ, अब क्या होगी उनकी प्रसन्नता का अंत हो गया नीलकंठ का। अब वह क्या वो <clears throat> कई बार वह जाली के घर से निकल भागा। एक बार कई दिन भूखा प्यासा आम की शाखाओं में छिपा बैठा रहा नीलकंठ। जहाँ से बहुत पुचका कर मैंने उतारा, एक बार मेरी खिड़की के से, सेड़ पर छिपा रहा वह नीलकंठ। दो मेरे दाना देने जाने पर वह सदा की भांति पंखों को मंडलाकार बना मंडलाकार बनाकर खड़ा हो जाता था। जब मैं दाना देने देते वह पंखों को मंडलाकार बना करके, गोल बना करके क्या हो जाता, वह खड़ा हो जाता था। पर उसकी चाल में थकावट और आँखों में एक शून्यता रहती थी। अपनी अनुभवहीनता के कारण मैं कारण ही मैं आशा करती रही कि थोड़े दिन बाद उसमें मेल हो जाएगा। और वह आशा करती रही लेखक कि वह क्या हो जाएगा, उन दो सब इन लोगों में जो कुब्जा आई है इसके साथ मेल हो जाएगा। अंत में तीन चार मास के उपरांत एक दिन सवेरे जाकर देखा कि नीलकंठ पूंछ पंख फैलाए धरती पर उसी प्रकार बैठा हुआ था जैसे खरगोश के बच्चों को पंखों में छिपाकर बैठा बैठता था।
और मेरे पुकारने पर भी उसके न उठने पर संदेह हुआ। अब जब वैसे पहला पंख फैलाए बैठा तो मेरे को क्या हुआ उसका? संदेह हुआ ऐसा देख करके। वास्तव में नीलकंठ मर गया था। क्यों का उत्तर तो अब तक नहीं मिल सका। क्यों कैसे मरा? न उसे कोई बीमारी हुई, न उस, उसके रंग बिरंगे फूलों के स्तब्ध जैसे शरीर पर किसी चोट का चिन्ह मिला। मैं अपने साल में लपेट कर उसे संगम ले गई। जब गंगा की बीच धार में उसे प्रभावित किया गया, तब उसके पंखों की चंद्रिकाओं से बिंबित प्रतिबिंब होकर गंगा का चौड़ा पाट एक विशाल मयूर के समान तर, तरंगित हो उठा। नीलकंठ के न रहने पर राधा तो निश्चेष्ट सी क्या हो गई? नीलकंठ निश्चेष्ट बेहोश हो गई वह उसके जाने पे। क्या हो गई? राधा नीलकंठ के न रहने पर निचेष्ट का अर्थ होता है बेहोश सी हो गई। कई दिन कोने में बैठी रही, कई कई बार भाग कर लौट, कई, वह कई बार भाग कर लौट आया था। अतः वह प्रतीक्षा के भाव से द्वार पर दृष्टि लगाए रहती थी। अब उसको जो राधा है उसको पता नहीं था कि नीलकंठ, अब उसको ये लगता था कि नीलकंठ भी कहाँ गया है, बाहर गया है कहीं। वह दृष्टि लगाए रहती थी, अब आएँगे कर, अब आएगा करके। पर कुब्जा ने कोलाहल के साथ खोज ढूंढ आरंभ की। खोज के क्रम में वह प्राय जाली का दरवाज़ा खुलते ही बाहर निकल आती थी। अब जब वह कुब्जा ने उसका खोज, खोजने, ढूँढने का आरंभ किया तो वह जाली जब खोल, दरवाज़ा खुलता हुआ बाहर निकल आती थी राधा। पर आम, अशोक, कचनार आदि की शाखाओं में नीलकंठ को ढूंढती रहती थी। एक दिन आम से उतरी ही थी कि कजरी अस, अल्सेशियन कुत्ती सामने पड़ गई। अब जब कुब्जा उसको ढूंढ रही थी तो अल्सेशियन जो कुत्ती थी उसके सामने क्या होगी, पड़ गई। स्वभाव के अनुसार उसने कचल, कचली पर भी चोंच के प्रहार किया। परिणामतः कचली के दो दांत उसकी गर्दन पर लग गए। इस बार उसका कलह, कोलाहल और द्वेष प्रेम भरा जीवन बचाया न जा सका। और जो कुब्जा थी जो ढूँढने के लिए जाती थी उसको नीलकंठ को, और उसका जीवन क्या हो गया, तो असलियन कुत्ते ने सामने स्वभाव के अनुसार उसी कचली पे चोंच पे क्या कर दिया, चोंच उसके प्रहार कर दिया। और परिणामतः क्या हुआ कि उसकी दांत से जो है कुब्जा का क्या हो गया, अंत हो गया। कुब्जा क्या होगी, मर गई। उसके कलह, कोलाहल और द्वेष प्रेम भरा जीवन बचाया न जा सका कुब्जा का। वो राग द्वेष करती थी क्योंकि वहाँ नीलकंठ और राधा में बहुत प्रेम था। वह क्या कहते नीलकंठ को के वह हमेशा पीछे पड़ी रहती थी, जिससे वह नीलकंठ क्या हो गया था, उदास हो गया था, वह दूर दूर रहने लग गया था और जिससे वह क्या हो गया, फिर बाद में मर गया। और लेकिन इधर क्या हो रहा है, दूसरा कुब्जा उसको ढूँढने के लिए जाती जाती और वहाँ एक दिन के असली कुत्ते, कुत्तिया, कुत्ती के सामने वह पड़ गई और उसने क्या मार दिया, उसको दांत मार दिया, जिससे वह मर गए, मर गई कुब्जा। परंतु इन तीन पक्षियों ने मुझे पर, परंतु इन तीन पक्षियों ने मुझे पक्षी प्रकृति की भिन्नता का जो परिचय दिया है वह मेरे लिए विशेष महत्व रखता है। उन्होंने कहा, इधर महादेवी वर्मा कह रही हैं कि इन तीनों पक्षियों ने मेरे लिए जो है विशेषता बहुत विशेष महत्व रखता है। इन तीन पक्षी जो मैंने पाले, इनमें कैसे जो इनका स्वभाव कैसा था, कैसे कैसे इन ये किया क्रियाकलाप किया करते थे, इनमें क्या विशेषता थी, तो इनने मेरे को बहुत क्या किया, प्रभावित किया। इनका महत्व क्या रखता है मैं जानती हूँ। इस प्रकार से महादेवी वर्मा कहती हैं। राधा अब प्रतीक्षा में ही दुकेली है। अब राधा बची हुई थी, कुछ उपजा भी मर गई थी और नीलकंठ भी। अब राधा है, राधा अभी भी प्रतीक्षा में दुगेली है। आषाढ़ में जब आकाश मेघाचन हो जाता है तब वह कभी ऊँचे झूले पर और कभी अशोक की डाल पर अपनी कैंका को क्या करती थी, तीव्रतर करके नीलकंठ को बुलाती रहती है। अभी भी वह क्या करती है, नीलकंठ को बुलाती रहती है। कौन? राधा। कौन? राधा। अभी उसको पता नहीं है कि नीलकंठ क्या हो गया है, उसकी मृत्यु हो गई है, उसे अभी पता नहीं है वह मर गया है करके। तो अभी भी वह क्या करती है, और उस आस लगाई है, उसको बुलाती है। वह सोचती कि अब कभी न कभी क्या है, अभी आएगा नीलकंठ। तो यह पाठ नीलकंठ पाठ है, इसका नाम। लेखक लेखिका है इसकी महादेवी वर्मा, इनके द्वारा रचित है यह।